हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा एक का चैप्टर तेरह, मेला। आनंदमयी कविता। घर के पास लगा था मेला, उसमें आया चाट का ठेला। हमने जाकर खाई चाट, ऐसे थे मेले के ठाट। घर के पास लगा था मेला, उसमें आया झूले वाला। हमने जाकर झूले झूले, मन में नहीं समाये फूले। घर के पास लगा था मेला, उसमें एक खिलौने वाला। लाए जाकर चार खिलौने, रंग बिरंगे बड़े सलोने। घर के पास लगा था मेला, हमने देखा मन भर मेला। गुड़िया गुनगुन दोनों साथ, छोटू ने पकड़ा था हाथ। मेले के थे ऐसे ठाट, झूले ठेले सुंदर हाट। एक बार हम फिर से पढ़ेंगे। घर के पास लगा था मेला, उसमें आया चाट का ठेला। हमने जाकर खाई चाट, ऐसे थे मेले के ठाट। घर के पास लगा था मेला, उसमें आया झूले वाला। हमने जाकर झूले झूले, मन में नहीं समाये फूले। घर के पास लगा था मेला, उसमें एक खिलौने वाला। लाए जाकर चार खिलौने, रंग बिरंगे बड़े सलोने। घर के पास लगा था मेला, हमने देखा मन भर मेला। गुड़िया गुनगुन दोनों साथ, छोटू ने पकड़ा था हाथ। मेले के थे ऐसे ठाट, झूले ठेले सुंदर हाट। कविता को किसने लिखा है? रमेश थावनी जी ने। बातचीत के लिए आप भी इस मेले में होते तो क्या-क्या करते? आप इसे बताना कि अगर आप मेले में होते तो बताओ आप क्या-क्या करते। आपको ये खुद से लिखना है। मेले में छोटू ने किसका हाथ पकड़ा होगा और क्यों? सोचो और आपको जवाब देना है इसका। चाट के अतिरिक्त ठेले पर रखकर क्या-क्या बेचा जाता है? आपने जब मेला आप देखने गए थे तो उस समय आपने ठेले पर क्या-क्या देखा होगा, क्या-क्या रख के बेचते हैं लोग? आप अपने यहाँ लगने वाले मेले के विषय में बताइए।
कविता में देखकर इन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। छोटे समूह में अपने मित्रों के साथ मिलकर लिखिए। आपको इसे स्वयं से लिखना है। क्वेश्चन क्या है? मेला कहाँ लगा था? बच्चों ने मेले में क्या खाया? आपको इसे कविता में देखकर ही लिखना है। ओके। बच्चों ने मेले में क्या खरीदा? क्वेश्चन आपको स्वयं से लिखना होगा। शब्दों का खेल, मेला ठेला जैसे और शब्दों को की जोड़ी बनाएं और लिखिए। मेला ठेला के जैसे रंग बिरंगा, रंग बिरंगा और शब्द क्या बनेगा? सोचो और आपको इसमें लिखना है। ओके, एक इसमें, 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 इसमें। कविता में इन शब्दों को खोजकर घेरा लगाएं। ठेला और ठाट। चलो ढूंढते हैं क्या शब्द था, ठेला और ठाट। एक ये है ठेला, ठाट, दो हो गया इधर। इसमें एक भी ठेला नहीं है, ना ही एक भी मेला है, ठाट है। ठेला नहीं है इसमें। कहाँ है? ये है एक ठाट और ठेले। ठाट हो गया, ठेले हो गया या ठेला। नीचे दिए गए चित्रों के नाम बताइए और अनुमान लगाकर पढ़ने का प्रयास कीजिए आप। ये क्या है? ये क्या है? ये क्या है? आप बोलो मेरे साथ। ये क्या है बताओ? ये क्या है बताओ? ये क्या है? ये क्या है बताओ? और ये क्या है? बता दिया आपने, चलो मैं बताता हूँ। एक ठेला, जलेबी, पैसे, ऐनक, थैला, सेब और बैगन।
शब्द बनाइए, लिखिए और पढ़कर सुनाएं। क्या शब्द बनेगा? ये देखो, मेला। आपको यहाँ पे लिखना होगा। यहाँ पे जो शब्द लिखे हैं इनको आपको देख के शब्द को बनाना है और लिखना है। यहाँ पे मेला हो गया और दूसरा क्या बनेगा? ये हो गया थ और ये हो गया ला, थैला। और क्या हो गया? ये हो गया पैसे। बाकी के आप कर के लिखना। मान लीजिए कि आप भी इस मेले में गए हैं, आप वहाँ क्या-क्या करेंगे? आप अपने मित्रों के साथ बातचीत कीजिए, अपने दोस्तों के साथ बातचीत करो कि आप अगर वहाँ गए होते तो क्या-क्या करते। ओके, चलिए कुछ बनाते हैं। क्या बनाएंगे? त्योहारों में तोरण से घर की सजावट करते हैं। आपने भी अलग-अलग वस्तुओं से बने तोरण देखे होंगे। तोरण बनता किससे है अब ये जान लेते हैं। पत्ते, फूल, कागज़ की आकृतियों, ऊन, छोटी-मोटी आदि से बनाए जाते हैं। आप भी कक्षा के मित्रों के साथ मिलकर तोरण बनाएं। तोरण एक सजावट के लिए होता है, उसमें कुछ भी आप जो भी आपके पास चीज़ें उपलब्ध हो उसको आप मिला के आपको एक आकृति बनानी है। आपके आसपास की जो वस्तुएं आपको सुविधा से मिल जाएं उन्हीं से आप तोरण बना सकते हैं। अपने घर पर ये तोरण सभी को दिखाएं, सभी को बताएं कि आपने ये कैसे बनाए। Okay, thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक भी करें, कमेंट भी करें और शेयर भी करें। मैंने आपके लिए कमेंट जो आपका कम्युनिटी पोस्ट होता है वहाँ पे क्वेश्चंस रहते हैं, आप वहाँ पे जाइए और क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा। और आपके अगर कोई सवाल रहते हैं तो आप मुझे कम्युनिटी पोस्ट पे जो पोस्ट रहता है उस पर कमेंट करके आप ज़रूर पूछें। जी, thank you.